सरकार में कौन लोग सबसे आगे जाते हैं, अगर कोई आपसे ये पूछे, दो तरह के लोग हैं। एक वो प्रशासनिक अधिकारी हैं जो शुरू से ही किसी नेता के साथ चिपक जाते हैं, ठप्पा लग जाता है। जब जब वो सरकार आती है बहुत ऊपर, जब वो सरकार गई एकदम अधोगति में चले जाते हैं, कुएं के अंदर पड़े हुए हैं, वेट कर रहे हैं पांच साल, हाइबरनेशन में रहते हैं पांच साल तक, कि जैसे ही नई सरकार आएगी उसके बाद पुनः वो एक अच्छे पद पे जाएंगे। ऐसे बहुत अधिकारी होते हैं, बहुत सारे। जब वो सूंघ लेते हैं कि सरकार चेंज होने वाली है, उसके पहले ही डेपुटेशन लेके भाग जाते हैं, ताकि नई सरकार के साथ रहने की जरूरत ही ना पड़े, मैनेज कर ले बाहर रह के। एक तो वो फायदे में रहते हैं जो किसी सरकार के नजदीक हैं, जो मैंने आपसे कहा। कुछ लोग हैं जो हमेशा नुकसान में रहते हैं, जो अति नैतिक हैं, तबाह किए रहते सरकार को। वो निरपेक्ष भाव से कोई भी सरकार आए उसे तबाह करते हैं। जैसे खेमका साहब हैं, कोई सीएम बने उन्हें सिर्फ ये देखना कि अब किसे तबाह करना है मुझे, अब इस सीएम को तबाह करना है, उसको तबाह करेंगे। बुरी बात नहीं है, लेकिन अव्यावहारिकता है। और तीसरे अधिकारी जिनको मैं सबसे ज्यादा पसंद करता हूं, ऐसे कई अधिकारियों को मैं जानता हूं पर्सनली भी, वो अनैतिक बिल्कुल नहीं है। देखिए, प्रशासन में कोई व्यक्ति सौ प्रतिशत नैतिक है ये तो बेकार की बात है, है ना। और अगर है तो फिर वो खेमका जैसा है। हो सकता है खेमका साहब में वो लेवल हो कि ऑल पेन भी सरकार की यूज ना करते हो अपने घर पे, ये हो सकता है। अगर ऐसा कोई है तो बहुत अव्यावहारिक सा मामला है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, नीयत अच्छी रखते हैं और अच्छी नीयत के साथ थोड़ा सा व्यावहारिक तेवर बनाए रखते हैं। उनको, उनकी छवि सरकार के सामने ये है कि किसी भी स्थिति में ये व्यक्ति करप्शन में शामिल नहीं होगा, ये क्लियर है एकदम, मतलब ही नहीं बनता शामिल होने का, कि एक भी पैसा गलत पैसा अपने घर लेके नहीं जाएगा, सीधी सी बात है। ना अपने घर के लोगों पर गलत पैसा खर्च करने देगा किसी को, ये स्पष्ट है। लेकिन घोर अव्यावहारिक व्यक्ति नहीं है, एफिशिएंट है। और मैंने पहले भी आपसे कहा, जो एफिशिएंट है, ईमानदार है, अव्यावहारिक नहीं है बस। किसी भी सरकार की नजरों में सबसे ज्यादा चहेता व्यक्ति वही होता है, कोई भी सरकार आ जाए और उस पर ठप्पा किसी पार्टी विशेष का ना हो। मैंने एक बार आपसे कहा था कि राजनीतिक तटस्थता अंततः अच्छी ही होती है, बहुत नुकसान नहीं होता, उसका फायदा है। अगर आपकी छवि में तीन चार बातें हो, पहली बात, आप किसी पार्टी विशेष के व्यक्ति नहीं है, जो सरकार आती है ईमानदारी से उसे साथ काम करते हैं, बेईमान नहीं है, कमिटमेंट पूरी है, जम के काम करेंगे, अव्यावहारिक नहीं है पर बहुत नैतिक है।
ये छवि जिस व्यक्ति की है, मान के चलिए कि हर सरकार में सबसे महत्वपूर्ण पदों में से कुछ पद ऐसे व्यक्तियों को मिलेंगे। कुछ तो मिलेंगे चापलूसों को जो पांच साल के लिए आते हैं, फिर चले जाते हैं हाइबरनेशन में। लेकिन हर सरकार में सबसे महत्वपूर्ण पदों में से कुछ मिलते हैं इनको, क्योंकि इन्हीं के बलबूते सरकारें चलती हैं ठीक से। रिजल्ट भी तो चाहिए प्रशासन को, इम्प्लीमेंट भी तो करना है, अगली बार वोट भी तो मांगने जनता से, वोट कैसे मांगेंगे? अच्छे लोग चाहिए तब तो वोट मांगेंगे। इसलिए ये जो पहली सलाह है, अगर इस सलाह का मतलब सिर्फ ये है कि भाई पंगा मोल मत लो किसी से, अपने अच्छे बने रहो, तो ये कमजोर सलाह है। हमें क्या करना है? नैतिक होना है, नैतिक काम करना है, एफिशिएंटली काम करना है। अल्टीमेटली इसका फायदा ज्यादा होगा क्योंकि इससे हमारी साख बनती है, ये पक्ष हमारा होगा। और जब मैं आपसे कह रहा हूँ कि करियर में बड़ी संभावनाएं, तो मैं दोनों बातें कह रहा हूँ। वो तर्क दे रहे कि करियर की बड़ी संभावनाएं खत्म हो जाती है नैतिक होने से, और मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आप बहुत नैतिक हैं किंतु व्यावहारिक हैं तो करियर में बहुत बड़ी संभावनाएं बन भी जाती हैं। तो करियर में बड़ी संभावनाओं का पैदा होना, असल में पहले कथन में कहना, वो कथन अपने आप में नेगेटिव है, तो गुण अवगुण की भाषा में समझने में दिक्कत आ रही है। मैं जो पहले लिख रहा था ठीक ही लिख रहा था, आप सबने उसका विरोध जब कर दिया तो मैंने दबाव में ऐसा कर दिया। समझे वो क्या कथन है? वो कथन है क्यों पंगा मोल लेना, शांति से चलो ना। उस कथन का गुण क्या है? इससे व्यक्ति और परिवार की सुरक्षा बनी रहेगी, ये फायदा होगा। लेकिन जब आप उस कथन के साथ चलेंगे तो हमारा उस कथन के हिसाब से ये कि हमारा परिवार जो करियर है उस करियर में बाधा नहीं आएगी और कोई हमारा विरोध नहीं करेगा। तो ऐसे करें, करियर में बड़ी बाधाओं का पैदा न होना, अपनी सुरक्षा, परिवार की सुरक्षा, करियर में बड़ी बाधाएं पैदा नहीं होंगी, तो ये खुश होने के पर्याप्त कारण ये है।